Hello everyone, welcome to study wise banking. Guys स्वागत है आप सभी का 1000 PUZZLE के सीरीज में। आज हम सेट नंबर 47 टू सेट नंबर 51 करने वाले हैं। गाइस हमने circular seating arrangement line method से कैसे करते हैं देखा था, हमने square seating arrangement भी लाइन मेथड से कैसे करते हैं देखा है, हमने फ्लोर बेस्ड PUZZLE भी देखी है। गाइस आज हम linear Seating arrangement देखने वाले हैं। तो चलिए गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए क्योंकि यहाँ पे हम बेसिक से हाई लेवल तक क्वेश्चन करने वाले गाइस। और अगर आपने ये सीरीज कंप्लीट कर दी तो मैं गारंटी लेता हूँ कि आपको प्रीलिम्स के PUZZLE में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। प्रीलिम्स का 35 मार्क्स का पेपर होता है, उसमें से 20 मार्क्स PUZZLE पे आते हैं, तो ये 20 मार्क्स की गारंटी मेरी। तो फ्लोर बेस्ड PUZZLE की हमारी एक PUZZLE रह गई थी तो उसे भी कर देते हैं। यहाँ पे क्या बोला है गाइज, 9 पर्सन है H J K L M N O P Q live in the building on 9 floor building such that the ground floor is number as 1 and just above is number as 2, so on till the topmost floor is number as 9, but not necessary in the same order. अब यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर की नंबरिंग 1, तो उसके ऊपर की फ्लोर की 2, 3, 4 ऐसे करते करते 9 तक जाएगा। अब आगे क्या दिया है guys, J lives on the floor of 6, तो यहाँ पे 6 नंबर के फ्लोर पे मैं जे को बना देता हूँ। अब आगे बोला है N lives on an odd number floor above the floor on which J lives. अब जे के ऊपर तो एन रहेगा बट ऑड नंबर के फ्लोर पे रहेगा। इसका ही मतलब ऑड नंबर कौन सा है जे के ऊपर, एक तो 7 है एंड एक तो 9 है। तो यहाँ पे भी मैं एक पॉसिबिलिटी बना देता हूँ जे की, एक पॉसिबिलिटी में एन यहाँ पे आएगा एंड एक पॉसिबिलिटी में एन यहाँ पे आएगा ऑड नंबर पे। अब आगे दिया है guys only 3 person live between N and Q. अब गाइस ये पॉसिबिलिटी नंबर 2 में 1 2 एंड 3 पर्सन छोड़ के क्यू यहाँ पे आएगा एंड ये पॉसिबिलिटी नंबर 1 में 1 2 एंड 3 पर्सन छोड़ के क्यू यहाँ पे आएगा। अब आगे दिया है guys K lives immediately below O on an even number floor but not on the floor number 8। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो के है वो इमीडिएटली बिलो रहेगा ओ के, तो यहाँ पे ओ के इमीडिएटली बिलो कौन रहेगा, के रहेगा, बट के कहाँ पे रहेगा, के रहेगा on an even number floor. तो ये जो के है ये इवन नंबर के फ्लोर पे रहेगा। अब जाहिर सी बात है के इवन पे तो यहाँ पे ओ ऑड पे हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑड के बाद इवन, इवन के बाद ऑड, फिर से इवन, फिर से ऑड, इवन ऑड, यहाँ पे अल्टरनेट चलते हैं। और यहाँ पे आगे दिया था not on floor number 8, तो यहाँ पे फ्लोर नंबर 8 पे के नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे के के लिए क्रॉस का साइन बना देता हूँ। अब आगे बोला है only one person lives between Q and P, तो यहाँ पे क्यू एंड पी के बीच में ओनली वन पर्सन रहेगा। अब आगे दिया है number of person who lives above L, तो यहाँ पे यल के अबव जितने भी नंबर ऑफ पर्सन रहेंगे is same as the number of person who live below M, ये सेम हो गए जितने नंबर ऑफ पर्सन यम के बिलो हो गए। अब आगे दिया है guys M lives below Q, तो यहाँ पे जो यम है ये क्यू के बिलो रहेगा। ठीक है, तो हमने सभी कंडीशंस नोट कर दिए गाइस। अब गाइस आपको ये वाली सबसे सुटेबल कंडीशन दिख रही होगी। यहाँ पे क्या बोला है कि ओ के जस्ट नीचे के है एंड ओ ऑड नंबर के फ्लोर पे रहता है, तो फर्स्ट तो ऑड है, बट यहाँ पे अगर मैं ओ को निकालूंगा तो ओ के नीचे के रखने के लिए कई जगह है क्या, नहीं है, इसका ही मतलब फर्स्ट पे ओ नहीं आ सकता, यहाँ पे भी नहीं आ सकता ऑड नंबर पे, ये वाले ऑड नंबर पे ओ आ सकता है। यहाँ पे अगर मैंने ओ निकाल दिया तो यहाँ पे के आ सकता है, ठीक है, ये एक पॉसिबिलिटी बन सकती है। और गाइस ये सेवन्थ नंबर के पोजीशन पे भी ओ नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ पे एन है। एंड नाइन्थ नंबर के पोजीशन पे अगर मैंने ओ को निकाल दिया तो ओ के जस्ट नीचे कौन है, के है, बट यहाँ पे एट नंबर के पोजीशन पे के के लिए तो रेस्ट्रिक्शन है, इसका ही मतलब यहाँ पे भी ओ नहीं आ सकता। तो ओ के लिए तो एक ही प्लेस बची है फिफ्थ नंबर की, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ओ आएगा फिफ्थ नंबर के पोजीशन पे एंड के आएगा फोर्थ नंबर के पोजीशन पे। तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि क्यू से एक परसेंट छोड़ के कौन है, पी है, तो क्यू से ऊपर जाएंगे तो एक परसेंट छोड़ के तो पी नहीं आ सकता, तो क्यू से नीचे एक परसेंट छोड़ के पी मुझे यहीं पे निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला है गाइज कि क्यू के नीचे यम होना चाहिए, तो ये पॉसिबिलिटी नंबर वन में क्यू के नीचे यम रखने के लिए तो एक ही प्लेस बची है। और यहाँ पे क्या बोला है कि यम के नीचे जितने उतने यल के ऊपर, तो ये पॉसिबिलिटी नंबर वन में यम के नीचे एक बंदा दिख रहा है, अगर यम के नीचे एक बंदा है तो यल के भी ऊपर एक बंदा होना चाहिए, ठीक है। तो यल hundred and one percent eight number के पोजीशन पे आएगा, तभी तो यल के ऊपर एक बंदा होगा, ठीक है। अब गाइस हमारा एक ही पर्सन बचा है नाइन्थ नंबर फ्लोर वाला, तो यहाँ पे एच हो गया क्या गाइस, यहाँ पे एच नहीं हुआ तो हंड्रेड एंड वन परसेंट एच आएगा नाइन्थ नंबर के फ्लोर पे। तो ये पूरी पॉसिबिलिटी हमारी हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व हो गई है गाइस। आई होप कि आपको ये पजल अंडरस्टैंड हो गई होगी। अब ये पॉसिबिलिटी नंबर टू में क्या गलत आता है ये भी चेक करके देखते हैं। तो सबसे पहले ये वाली कंडीशन रख के देखेंगे कि ओ के नीचे के है, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी नंबर टू में गाइस ओ यहाँ पे भी नहीं आ सकता क्योंकि इवन नंबर की पोजीशन है और हमें तो ओ ऑड नंबर के पोजीशन पे चाहिए। ओ यहाँ पे भी नहीं आ सकता सेवंथ नंबर के पोजीशन पे, ये ऑड नंबर की पोजीशन तो है बट ओ के जस्ट नीचे हमें कौन चाहिए, यहाँ पे के चाहिए, बट यहाँ पे तो ऑलरेडी जे आ चुका है तो के रखने के लिए तो जगह ही नहीं है। इसका ही मतलब ओ सेवंथ नंबर के पोजीशन पे भी नहीं आ सकता, ओ एट पे नहीं आ सकता, सेवंथ पे नहीं आ सकता, फिफ्थ ऑड नंबर पोजीशन पे तो क्यू हो गया, फोर्थ तो इवन नंबर की पोजीशन है। एंड गाइज ओ सेकंड पे नहीं आ सकता एंड फर्स्ट पे भी नहीं आ सकता क्योंकि अगर फर्स्ट पे ओ को निकालोगा तो ओ के नीचे कौन चाहिए, के चाहिए, के रखने के लिए जगह ही नहीं है। इसका ही मतलब ओ हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे आएगा थर्ड पे एंड के आएगा सेकंड नंबर के पोजीशन पे। तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि क्यू से एक परसेंट छोड़ के पी है, तो क्यू से नीचे तो एक परसेंट छोड़ के पी नहीं आ सकता, तो क्यू से एक परसेंट छोड़ के ऊपर पी होगा। अब यहाँ पे क्या बोला है गाइस कि क्यू के नीचे यम चाहिए, तो यम एक तो फोर्थ नंबर के पोजीशन पे आ सकता है एंड यम एक तो फर्स्ट नंबर के पोजीशन पे आ सकता है। बट गाइस आपको यम से ये वाली कंडीशन दिख रही है कि यम के नीचे जितने उतने यल के ऊपर। अगर यहाँ पे मैं यम को रखता हूँ फर्स्ट नंबर के पोजीशन पे तो यम के नीचे कितने जीरो है, अगर यहाँ पे यम के नीचे जीरो हो गए तो यल के भी ऊपर जीरो चाहिए। इसका ही मतलब यल हमें यहाँ पे निकालना होगा नाइन्थ नंबर के पोजीशन पे, तभी तो यल के ऊपर जीरो नंबर ऑफ पर्सन्स आएंगे। इसका ही मतलब गाइज यम यहाँ पे नहीं आ सकता फर्स्ट नंबर के पोजीशन पे। अब गाइज अगर मैंने यम को यहाँ पे रख दिया, अब यहाँ पे यम के नीचे कितने बंदे दिख रहे हैं आपको, यम के नीचे थ्री बंदे दिख रहे हैं। अब यल के भी ऊपर थ्री बंदे होने चाहिए, तो ये वन टू एंड थ्री बंदे छोड़ने के बाद मुझे यहाँ पे यल को निकालना पड़ेगा, तभी तो यल के ऊपर ये वन टू एंड थ्री बंदे हो गए।
तो गाइस हम यम एंड यल तो सेट ही नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब ये सेकंड पॉसिबिलिटी टोटली हमारी गलत है। तो 101% ये पॉसिबिलिटी नंबर वन ही हमारी सही है। I hope कि आपको यहाँ पे क्वालिटी की लर्निंग मिली होगी। अब गाइस हम linear Seating arrangement की PUZZLE करते हैं। तो set number 48 linear Seating arrangement में आपको एक ही चीज ध्यान में रखनी होगी गाइस कि ये जो दोनों एंड है ये अटैच नहीं होंगे। इसका मतलब यहाँ पे गाइस इस बंदे का इमीडिएट लेफ्ट आपको पूछा होगा तो इसके इमीडिएट लेफ्ट में कोई भी बंदा नहीं होगा। हम circular seating arrangement में क्या करते थे, इसका इमीडिएट लेफ्ट में ये बंदे को लेते थे, ठीक है, एंड इस बंदे के इमीडिएट राइट में हम ये वाले बंदे को लेते थे। बट यहाँ पे linear Seating arrangement में ऐसा नहीं होगा, ये वाले बंदे के इमीडिएट लेफ्ट में कोई भी नहीं होगा एंड ये वाले बंदे के इमीडिएट राइट में यहाँ पे कोई भी नहीं होगा। यहाँ पे दोनों एंड्स अटैच नहीं है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। ये PUZZLE हम लाइन मेथड जैसे ही बनाते हैं गाइज, यहाँ पे सिर्फ ध्यान में रखना होगा कि यहाँ पे एंड्स अटैच नहीं होते। तो यहाँ पे दिया है सिक्स पर्सन है, U V W X Y Z are sitting in the linear row facing toward the north. अब सभी के सभी नॉर्थ की तरफ फेसिंग है एंड यहाँ पे सिक्स बंदे हैं, तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ये हो गया linear Seating arrangement. तो ये हो गया first, second, third, fourth, fifth and ये हो गया सिक्स। एंड सभी के सभी नॉर्थ में देख रहे होंगे, इसका ही मतलब यहाँ पे सभी पर्सन्स का डायरेक्शन नॉर्थ होगा। अब आगे दिया है they are using different brand pens, Parker, Sheaffer, Hero, Cello, Papercraft and Heman, but not necessary in the same order. अब गाइस आगे कंडीशंस भी नोट कर देते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, the one who uses Cello sit third to the left of the one, one who sit second to the right of U. अब यहाँ पे कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट दिया है, तो कभी भी आपके PUZZLE में कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट आता होगा तो उसे एंड से पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे एंड का स्टेटमेंट क्या है, one who sit second to the right of U, मतलब जो भी बंदा यू के सेकंड टू द राइट में बैठता है तो उसे हम स्टार ले लेंगे। और यहाँ पे स्टेटमेंट वन क्या दिया था, the one who uses Cello sit third to the left of the one. अब ये वन के लिए हमने क्या ले लिया, स्टार ले लिया। इसका मतलब जो भी सेलो पेन यूज करता है वो थर्ड टू द लेफ्ट है किससे, स्टार से। इसका मतलब यहाँ पे स्टार से first left, second left and third to the left में यहाँ पे कौन है, सेलो पेन यूज करने वाला। अब आगे क्या बोला है guys, only two person sitting between U and W. तो यहाँ पे you and W के बीच में ओनली टू पर्सन रह गए। अब आगे दिया है the number of person sitting to the left of W is the same as the right of the one who uses Parker. इसका मतलब गाइस यहाँ पे डब्ल्यू के लेफ्ट में जितने भी पर्सन होंगे उतने ही पर्सन यहाँ पे पार्कर के राइट में होंगे। तो इस कंडीशन को मैं ऐसे नोट कर देता हूँ। अब आगे क्या बोला है guys, only two person sitting between the one who uses Parker and X. अब यहाँ पे पार्कर पेन जो भी यूज करता है एंड एक्स के बीच में ओनली टू बंदे रह गए। अब आगे दिया है guys, Y sit third to the left of the one who uses Hero. अब यहाँ पे हीरो पेन जो भी यूज करता है वो first left, second left and third to the left में कौन रहेगा, वाई रहेगा। अब आगे दिया है गाइस यहाँ पे neither X nor V uses Hero. अब गाइस ये जो हीरो पेन है ये एक्स भी नहीं यूज करता एंड यहाँ पे ये वी भी नहीं यूज करता, तो यहाँ पे क्रॉस का साइन बना देते हैं। अब आगे क्या बोला है guys, the one who uses Papercraft sit immediate left of the one who uses Heyman. तो यहाँ पे जो भी बंदा हेमैन यूज करता है उसके इमीडिएट लेफ्ट में यहाँ पे पेपर क्राफ्ट वाला बंदा होगा। तो ये भी कंडीशन हमने नोट कर दी। अब आगे क्या बोला है, you does not uses cipher. तो यहाँ पे यू जो है ये शिफर यूज नहीं करता, तो यहाँ पे शिफर के लिए मैं क्रॉस का साइन बना देता हूँ, ठीक है गाइज। अब गाइज यहाँ पे सबसे सुटेबल कंडीशन तो आपको ये वाली दिख रही है कि यू से एक पर्सन छोड़ने के बाद स्टार है, फिर स्टार से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है एंड you से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है, ठीक है। बट गाइज हम circular seating arrangement, square seating arrangement के लाइन मेथड में हम यू कहीं पे भी रख के स्टार्ट कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पे ये जो दोनों एंड है ये अटैच रहते थे linear Seating arrangement के। ये लाइन मेथड ही है गाइज, ये linear Seating arrangement ही है गाइज, बट यहाँ पे ये दोनों एंड अटैच नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे कितने प्लेसेस फिक्स है ये देखेंगे सबसे पहले तो, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे यू को रखता हूँ तो यू के एक बंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे आएगा स्टार राइट में, ठीक है। फिर स्टार से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है कि स्टार से टू परसेंट छोड़ने के बाद लेफ्ट में कौन है, सेलो है। तो स्टार से वन एंड टू परसेंट छोड़ने के बाद लेफ्ट में कौन हो जाएगा, यहाँ पे सेलो वाला हो जाएगा। तो ये एक पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो यहाँ पे हमने ये वन, ये टू एंड ये थ्री एंड ये फोर बंदे फिक्स कर दिए। अब ये टू बंदे फिक्स है क्या नहीं हमें नहीं पता, बट ये फोर बंदे तो हमने फिक्स कर दिए, क्योंकि यहाँ पे बोला था कि यू के राइट में एक पर्सन छोड़ने के बाद स्टार है एंड स्टार के लेफ्ट में टू बंदे छोड़ने के बाद यहाँ पे सेलो है। तो गाइज यहाँ पे फोर बंदे तो सेट कर दिए, तो बाकी के बंदे मैं मिटा देता हूँ। यहाँ पे राइट हैंड में भी ये टू बंदे आ सकते हैं, या फिर यहाँ पे लेफ्ट हैंड में भी ये टू बंदे आ सकते हैं, या फिर यहाँ पे एक बंदा इमीडिएट राइट हैंड में आ सकता है एंड एक बंदा इमीडिएट लेफ्ट हैंड में आ सकता है। यहाँ पे कुछ भी कंफर्म नहीं है। तो यहाँ पे यू से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है कि यू से दो बंदे छोड़ने के बाद कौन है, डब्ल्यू है। तो यू से दो बंदे छोड़ने के बाद डब्ल्यू एक तो राइट में आ सकता है, या फिर यू से दो बंदे छोड़ने के बाद डब्ल्यू एक तो लेफ्ट में आ सकता है। तो सबसे पहले पॉसिबिलिटी मैं यू से दो बंदे छोड़ने के बाद यहाँ पे डब्ल्यू को निकालता हूँ इमीडिएट राइट में, तो यहाँ पे हो गया डब्ल्यू। अब गाइस यहाँ पे कितने बंदे हो गए, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव एंड ये हो गया सिक्स, और हमें भी सिक्स परसेंट चाहिए थे। तो गाइस यहाँ पे जो डब्ल्यू है ये होगा लेफ्ट मोस्ट बंदा एंड यहाँ पे जो स्टार है ये होगा राइट मोस्ट बंदा। तो यहाँ पे डब्ल्यू से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है कि डब्ल्यू के लेफ्ट में जितने उतने ही पार्कर के राइट में। अगर यहाँ पे डब्ल्यू लेफ्ट एंड पे है तो यहाँ पे पार्कर हंड्रेड एंड वन परसेंट ये इमीडिएट राइट हैंड पे आएगा, तभी तो पार्कर के राइट में जीरो है एंड यहाँ पे डब्ल्यू के लेफ्ट में जीरो है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ रहा है। तो ये भी कंडीशन हो गई। अब पार्कर से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही होगी कि पार्कर से टू बंदे छोड़ने के बाद कौन है, एक्स है। तो यहाँ पे अगर मैंने पार्कर को सेट कर दिया तो पार्कर से वन एंड टू बंदे छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगा एक्स। तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब गाइस आपको ये वाली कंडीशन दिख रही होगी, यहाँ पे क्या बोला है कि हीरो के थर्ड टू द लेफ्ट में कौन है, वाई है। अगर गाइस मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ तो हीरो के लेफ्ट में वन एंड टू बंदे छोड़ने के बाद यहाँ पे वाई आ सकता है, ठीक है। ये एक पॉसिबिलिटी बनती है वाई के लिए। अब गाइस अगर मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ तो हीरो के लेफ्ट में ये वन एंड ये टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे वाई रखने के लिए जगह है क्या नहीं है। अब गाइस अगर मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ बट यहाँ पे तो ऑलरेडी सेलो है, तो यहाँ पे हीरो कैसे आ सकता है। अब गाइस अगर मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ डब्ल्यू एंड एक्स के बीच में, तो हीरो के लेफ्ट में वाई रखने के लिए कोई जगह दिख रही है क्या, टू बंदे छोड़ने के बाद कोई भी जगह नहीं है, और हीरो यहाँ पे भी नहीं आ सकता डब्ल्यू के नीचे।
तो हीरो को रखने के लिए तो एक ही प्लेस बची है। हीरो आएगा पार्कर के इमीडिएट लेफ्ट में, तभी तो हीरो से टू बंदे छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगा हीरो एंड हीरो से टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगा वाई। तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो एक्स है एंड we है, ये हीरो नहीं हो सकते। तो यहाँ पे एक्स एंड we में से कोई भी नहीं आ सकता। एक्स तो हमने यहाँ पे सेट कर दिया सेलो में, तो एक्स को मैं मिटा देता हूँ, तो यहाँ पे वी नहीं आ सकता हीरो में। अगर गाइस यहाँ पे हीरो में वी नहीं आ सकता तो वी रखने के लिए तो एक ही जगह बची है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये स्टार में आएगा वी। तो एक ही पर्सन बचा है हमारा। यहाँ पे यू हो गया, यहाँ पे वी हो गया, यहाँ पे डब्ल्यू हो गया, यहाँ पे एक्स हो गया, यहाँ पे वाई हो गया, एक ही बंदा बचा है जेड, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जेड आएगा यहाँ पे। अब गाइस हमारी ये वाली कंडीशन बाकी है कि यहाँ पे क्या बोला है, ही मैन के जस्ट इमीडिएट लेफ्ट में पेपर क्राफ्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे पार्कर हो गया, यहाँ पे हीरो हो गया, यहाँ पे मैं ही मैन रखूंगा तो ही मैन के लेफ्ट में यहाँ पे पार्कर रखने के लिए जगह नहीं है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट मुझे यहीं पे ही मैन रखना पड़ेगा एंड यहाँ पे पेपर क्राफ्ट रखना पड़ेगा, तभी तो ही मैन के लेफ्ट में पेपर क्राफ्ट होगा एंड वाई होगा ही मैन एंड डब्ल्यू होगा पेपर क्राफ्ट। तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब हमारा एक ही पेन का नाम बचा है यहाँ पे यू के नीचे, तो कौन सा नाम बचा है ये भी देख लेते हैं। यहाँ पे पार्कर हो गया, यहाँ पे शेफर हो गया क्या गाइस, यहाँ पे शेफर बाकी है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये शेफर आएगा यू के नीचे। बट गाइस ये लास्ट कंडीशन में आपको क्या दिख रहा है कि यू तो शेफर नहीं हो सकता, तो ये पूरी पॉसिबिलिटी हमारी गलत हो गई। यहाँ पे मैंने क्या लिया था, यहाँ पे मैं यू के लेफ्ट में टू परसेंट छोड़ने के बाद डब्ल्यू लिया था, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे डब्ल्यू नहीं आ सकता, तो यू के राइट में ये टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे आ सकता है डब्ल्यू, तो इसे भी सेट कर देते हैं। तो गाइस यहाँ पे यू के राइट में ये वन एंड टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगा डब्ल्यू। अब गाइस हमने फाइव परसेंट तो सेट कर दिए, अब ये जो सिक्स्थ पर्सन है ये राइट हैंड में आ सकता है या फिर ये जो सिक्स्थ पर्सन है ये लेफ्ट हैंड में आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्स पर्सन कंफर्म नहीं है, तो सबसे पहले हम सिक्स पर्सन ये इमीडिएट लेफ्ट हैंड में लेंगे, अगर ये गलत आता है तो सिक्स पर्सन हम डब्ल्यू के इमीडिएट राइट में लेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे मैं निकालता हूँ, ये हो गया सिक्स्थ बंदा, तो ये one two three four five six, अब ये सिक्स बंदे तो हमने कंफर्म कर दिए। अब गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि डब्ल्यू के लेफ्ट में जितने उतने ही पार्कर के राइट में, इसी कंडीशन को हम क्या बोल सकते हैं, डब्ल्यू के राइट में जितने उतने ही पार्कर के लेफ्ट में। यहाँ पे सिर्फ ये डब्ल्यू एंड पार्कर का डायरेक्शन अपोजिट होना चाहिए। यहाँ पे डब्ल्यू का डायरेक्शन मैंने राइट लूंगा तो पार्कर का डायरेक्शन मुझे लेफ्ट लेना पड़ेगा, अगर डब्ल्यू का डायरेक्शन लेफ्ट लेता हूँ तो पार्कर का डायरेक्शन मुझे राइट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे डब्ल्यू के राइट में अगर कोई भी बंदा नहीं है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट पार्कर आएगा इमीडिएट यहाँ पे लेफ्ट हैंड में, इसका मतलब पार्कर के लेफ्ट में भी कोई नहीं होगा, तो ये भी कंडीशन हो गई। अब यहाँ पे पार्कर से टू बंदे छोड़ने के बाद एक्स है, गाइस पार्कर तो यहाँ पे है तो पार्कर से वन एंड टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे आएगा एक्स, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि एक्स एंड we hero नहीं हो सकते, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स के ऊपर यहाँ पे हीरो के लिए मैं क्रॉस का साइन बना देता हूँ, यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे आपको और कोई कंडीशन दिख रही है क्या? अब गाइस आपको ये वाली कंडीशन दिख रही होगी, यहाँ पे क्या बोला है, हीरो से टू परसेंट छोड़ने के बाद लेफ्ट में कौन है, वाई है, ठीक है। तो हीरो आप कहाँ कहाँ आ सकता है ये देखते हैं। अगर गाइस मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ तो हीरो के लेफ्ट में ये वन एंड टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे वाई रखने के लिए जगह है क्या?
यहाँ पे तो कोई भी जगह नहीं है, इसका ही मतलब यहाँ पे हीरो नहीं आ सकता। तो यहाँ पे सबसे ऊपर मैं हीरो के लिए क्रॉस का साइन बना देता हूँ, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे भी हीरो नहीं आ सकता, तो हीरो फोर्थ नंबर के पोजीशन पे भी नहीं आ सकता एक्स के नीचे। तो गाइस हीरो एक तो स्टार के नीचे आ सकता है, और गाइस अगर मैं यहाँ पे हीरो को रखता हूँ डब्ल्यू के नीचे, तो यहाँ पे हीरो से लेफ्ट में वन एंड टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे वाई रखने के लिए जगह है क्या नहीं है, यहाँ पे तो ऑलरेडी यू है, इसका मतलब हीरो यहाँ पे भी नहीं आ सकता सिक्स नंबर के पोजीशन पे। तो हीरो रखने के लिए एक ही प्लेस बची है फिफ्थ नंबर वाली, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट हीरो आएगा फिफ्थ नंबर के पोजीशन पे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मैं कलर चेंज करके लिख भी देता हूँ, ये हो गया हीरो फिफ्थ नंबर के पोजीशन पे एंड हीरो के लेफ्ट में ये वन एंड टू बंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे हो गया वाई एंड वाई को सेलो पेन पसंद है, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि हीरो के ऊपर एक्स भी नहीं आ सकता एंड we भी नहीं आ सकता, तो एक्स तो हमने यहाँ पे सेट कर दिया, तो ये हीरो के ऊपर वी के लिए मैं क्रॉस का साइन बना देता हूँ, ठीक है गाइस। मतलब यहाँ पे वी नहीं आ सकता फिफ्थ नंबर के पोजीशन पे, तो यहाँ पे डब्ल्यू है, यहाँ पे फिफ्थ पे वी नहीं आ सकता, यहाँ पे फोर्थ पे एक्स है, यहाँ पे यू है, यहाँ पे वाई है, तो वी रखने के लिए एक ही प्लेस बची है फर्स्ट नंबर की, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि ही मैन के जस्ट लेफ्ट में कौन है, पेपर क्राफ्ट वाला है, तो ही मैन एंड पेपर क्राफ्ट रखने के लिए एक ही प्लेस बची है, टू कॉन्जिक्यूटिव प्लेसेस वैकेंट चाहिए थे, तो यहाँ पे ही मैन के जस्ट लेफ्ट में कौन हो गया, पेपर क्राफ्ट हो गया। अब हमारा एक ही पर्सन बचा है स्टार वाला, तो गाइज यहाँ पे देखेंगे कौन सा बंदा बाकी है, यहाँ पे यू वी डब्ल्यू एक्स, तो गाइज यहाँ पे यू हो गया, यहाँ पे वी हो गया, यहाँ पे डब्ल्यू हो गया, यहाँ पे एक्स भी हो गया, यहाँ पे फिर क्या है वाई एंड जेड, यहाँ पे वाई भी हो गया, तो जेड रखने के लिए एक ही प्लेस बची है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये स्टार के जगह पे कौन आएगा, ये स्टार के जगह पे आएगा डब्ल्यू। अब गाइज हमारा एक ही बंदे का पेन का नाम बचा है और गाइज हमारी एक ही कंडीशन बाकी है कि यू सेफर नहीं हो सकता, बट गाइज यहाँ पे यू तो पेपर है, तो सेफर रखने के लिए एक ही प्लेस बची है डब्ल्यू के नीचे, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट सेफर आएगा डब्ल्यू के नीचे। तो ये पूरी पजल हमारी सॉल्व हो गई है गाइज। आई होप कि आपको यहाँ पे क्वालिटी की लर्निंग मिली होगी। यहाँ पे फिफ्थ बंदे फिक्स हो गए थे गाइज, तो ये जो सिक्स्थ बंदा था मैं सबसे लेफ्ट पोजीशन पे लिया था। अब गाइज ये सिक्स्थ बंदा मैं सबसे राइट पोजीशन पे लेता हूँ तो क्या गलत आता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे फिफ्थ बंदे तो फिक्स हो गए, ठीक है, तो सिक्स्थ बंदा मैं डब्ल्यू के राइट में लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे one two three four five six और हमें भी सिक्स परसेंट चाहिए थे। यहाँ पे सिक्स बंदा लेने के बाद तो हंड्रेड एंड वन परसेंट करेक्ट है। अब गाइज ये राइट हैंड में सिक्स बंदा लेते हैं तो क्या गलत आता है ये चेक कर रहे हैं हम, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है गाइज कि डब्ल्यू के लेफ्ट में जितने उतने ही पार्कर के राइट में, इसका मतलब डब्ल्यू के राइट में जितने उतने ही पार्कर के लेफ्ट में। तो यहाँ पे डब्ल्यू के राइट में अगर एक बंदा है तो पार्कर के लेफ्ट में एक बंदा होना चाहिए, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये पार्कर आएगा यू के नीचे, तभी तो पार्कर के लेफ्ट में यहाँ पे एक बंदा होगा, ठीक है। तो ये भी कंडीशन हो गई। पार्कर से दो बंदे छोड़ने के बाद एक से, तो पार्कर से राइट में टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे एक्स रखने के लिए जगह है क्या नहीं है, एंड पार्कर के लेफ्ट में भी एक बंदा दिख रहा है, यहाँ पे पार्कर के लेफ्ट में टू बंदे छोड़ने के बाद एक्स रखने के लिए जगह ही नहीं है, तो ये कंडीशन हम अप्लाई नहीं कर सकते। इसका मतलब हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे नहीं आएगा सिक्स्थ बंदा, सिक्स्थ बंदा आएगा यहाँ पे सेलो के इमीडिएट लेफ्ट में। यहाँ तक समझ में आ रहा है गाइस। आई होप कि आपको linear Seating arrangement में प्लेसेस कैसे कंफर्म करते हैं ये पता चल गया होगा। अब सेट नंबर 48 तो सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुका है। अब सेट नंबर 49 करते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया है गाइस, सिक्स पर्सन है U V W X Y Z are sitting in the linear row facing towards the north. They like different sweets, jamun, kaju katli, Mysore pak, halwa, laddu and jalebi, not necessary in the same order. तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले सिक्स पर्सन की सीटिंग अरेंजमेंट भी बना देते हैं। तो ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव एंड ये हो गया सिक्स, ठीक है। और ये सभी के सभी नॉर्थ डायरेक्शन में फेसिंग है, ठीक है गाइज। अब सबसे पहले कंडीशंस भी नोट कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है guys, the one who like jalebi sit third to the left of W. तो यहाँ पे डब्ल्यू के first left, second left and यहाँ पे थर्ड टू द लेफ्ट में कौन बैठ के, जलेबी वाला बैठ के। अब यहाँ पे क्या बोला है, neither of them sit at the end of the row, और ये दोनों के दोनों यहाँ पे एंड पे नहीं बैठ के होगे। एंड गाइज ये सिक्स बंदे की अरेंजमेंट है, ठीक है। अगर गाइज ये जलेबी एंड डब्ल्यू एंड पे नहीं है तो डब्ल्यू के राइट में हंड्रेड एंड वन परसेंट एक बंदा तो होना ही चाहिए एंड जलेबी के लेफ्ट में भी एक बंदा हंड्रेड एंड वन परसेंट होना चाहिए। तो ये कितने बंदे की सीटिंग अरेंजमेंट हो गई, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव एंड ये हो गया सिक्स। और यहाँ पे भी सिक्स बंदे की अरेंजमेंट है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट डब्ल्यू आएगा यहाँ पे एंड डब्ल्यू के लेफ्ट में टू परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे आएगा जलेबी। अब यहाँ पे जलेबी एंड डब्ल्यू दोनों एंड पे नहीं है तो ये कंडीशन हमने अप्लाई कर दी, तो इसे मैं मिटा देता हूँ। अब आगे बढ़ते गए, यहाँ पे क्या बोला है, Z sit immediate left of W. अब यहाँ पे डब्ल्यू के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, जेड है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला है, only one person sit between Z and X. तो यहाँ पे जेड एंड एक्स के बीच में एक ही बंदा है, तो एक्स एक तो यहाँ पे आ सकता है जेड के लेफ्ट में, या फिर एक्स एक तो यहाँ पे आ सकता है जेड के राइट में, ठीक है। अब आगे दिया है number of person sit to the left of X is same as the number of person sit to the right of the one who likes Mysore pak. अब गाइस यहाँ पे एक्स के लेफ्ट में जितने होंगे उतने ही मैसूर पाक के राइट में होंगे, तो यहाँ पे मैसूर पाक के राइट में उतने ही होंगे। अब आगे क्या बोला है, V sit second to the left of the one who likes laddu. तो गाइस यहाँ पे लड्डू के सेकंड टू द लेफ्ट में कौन बैठा है, वी बैठा है, तो ये हो गया फर्स्ट लेफ्ट एंड ये हो गया सेकंड टू द लेफ्ट। अब आगे क्या बोला है, V neither likes jalebi nor likes halwa. इसका मतलब ये जो वी है इसे जलेबी एंड हलवा पसंद नहीं है, तो यहाँ पे जलेबी बना देता हूँ एंड यहाँ पे हलवा बना देता हूँ, ठीक है गाइज। यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब आगे क्या बोला है guys, Y neither likes jalebi nor laddu. तो ये जो वाई है इसे जलेबी भी पसंद नहीं है एंड लड्डू भी पसंद नहीं है, तो ये हो गया जलेबी एंड ये हो गया लाडू, ठीक है। अब आगे क्या बोला है guys, neither Y nor X like halwa. तो यहाँ पे वाई एंड एक्स को, यहाँ पे इन दोनों को हलवा पसंद नहीं है, ये भी कंडीशन हमने नोट कर दी। अब आगे क्या बोला है, the one who likes kaju katli sit second to the right of the one who likes halwa. तो गाइज यहाँ पे ये हो गया हलवा, हलवा के सेकंड टू द राइट में कौन है, यहाँ पे काजू कतली वाला है, ठीक है। तो ये भी कंडीशन नोट कर दी। अब लास्ट कंडीशन बची है, यहाँ पे क्या बोला है कि X does not like kaju katli. तो यहाँ पे एक्स के लिए क्रॉस का साइन बना देता हूँ काजू कतली के लिए, ठीक है। तो हमने सभी कंडीशंस नोट कर दिए गाइज। तो यहाँ पे सबसे सुटेबल कंडीशन फाइंड आउट करेंगे। अब गाइज यहाँ पे हमने एंड तो कंफर्म कर दिए, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला था कि जलेबी भी एंड पे नहीं है एंड यहाँ पे डब्ल्यू भी एंड पे नहीं है, तो यहाँ पे एंड तो हमने कंफर्म कर दिया, ठीक है। अब गाइस इस कंडीशन के हिसाब से यहाँ पे एक्स के लिए तो दोनों पॉसिबिलिटी बनती है, तो एज अ मिनिमम पॉसिबिलिटी सबसे पहले मैं एक्स एंड पे लेता हूँ। अगर ये एक्स गलत आता है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट एक्स यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया एक्स। अब एक्स से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है कि एक्स के लेफ्ट में जितने उतने ही मैसूर पाक के राइट में, तो एक्स अगर राइट एंड पे है तो मैसूर पाक यहाँ पे इमीडिएट लेफ्ट एंड पे आएगा, तो ये हो गया मैसूर पाक, तो ये भी कंडीशन हो गई। अब गाइस हमें क्या रखना बाकी है कि हलवा से एक परसेंट छोड़ने के बाद काजू कतली, तो अगर मैं यहाँ पे हलवा को रखता हूँ तो हलवा से एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगी काजू कतली, ठीक है। तो यहाँ पे हलवा एंड यहाँ पे काजू कतली, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे हलवा को रखता हूँ तो हलवा से एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे हो जाएगी काजू कतली, बट यहाँ पे आपको क्या बोला है कि एक काजू कतली नहीं हो सकता, तो यहाँ पे हलवा एंड यहाँ पे काजू कतली नहीं आ सकती। यहाँ पे हलवा रखेंगे तो हलवा के राइट में काजू कतली रखने के लिए जगह नहीं है एक परसेंट छोड़ने के बाद, और यहाँ पे अगर हलवा रखूंगा तो यहाँ पे भी राइट में काजू कतली रखने के लिए जगह नहीं है, तो हलवा रखने के लिए तो एक ही प्लेस बची है। तो गाइस हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे आएगा हलवा एंड एक बंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे आएगा काजू कतली, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि लड्डू से एक परसेंट छोड़ने के बाद कौन है, वी है। तो अगर मैं यहाँ पे लड्डू को रखता हूँ तो लड्डू से लेफ्ट में एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे वी रखने के लिए जगह है क्या, नहीं है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे नहीं आ सकता लड्डू। तो लड्डू रखने के लिए तो एक ही प्लेस बचे, यहाँ पे आएगा लड्डू एंड लड्डू के लेफ्ट में एक बंदा छोड़ के यहाँ पे आएगा वी, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। बट गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि वी जलेबी एंड हलवा नहीं हो सकता, बट यहाँ पे तो जलेबी में भी आ गया, तो ये पूरी पॉसिबिलिटी हमारी गलत हो गई। इसका मतलब यहाँ पे एक्स नहीं आ सकता, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट एक्स यहीं पे आएगा। तो गाइस यहाँ पे अगर एक्स गलत आता है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे हो गया एक्स। अब एक्स से आपको ये वाली कंडीशन दिख रही है कि एक्स के लेफ्ट में जितने उतने ही मैसूर के राइट में, तो यहाँ पे एक्स के लेफ्ट में अगर एक बंदा दिख रहा है तो मैसूर के राइट में भी एक बंदा होगा, तो यहाँ पे हो गया मैसूर पाक, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ रहा है, तो ये भी कंडीशन हो गई। अब गाइस आपको ये वाली कंडीशन दिख रही होगी कि लड्डू के लेफ्ट में एक बंदा छोड़ने के बाद कौन है, वी है। अगर मैं यहाँ पे लड्डू को रखता हूँ तो लड्डू के लेफ्ट में एक बंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे वी रखने के लिए जगह है क्या, नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे लड्डू नहीं आ सकता, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लड्डू को रखता हूँ तो लड्डू के लेफ्ट में एक बंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे वी रखने के लिए जगह है क्या, नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे भी लड्डू नहीं आ सकता, यहाँ पे भी लड्डू नहीं आ सकता। अगर मैं यहाँ पे लड्डू को रखता हूँ तो लड्डू के लेफ्ट में एक बंदा छोड़ने के बाद वी रखने के लिए एक ही प्लेस बची है। अगर मैं यहाँ पे लड्डू को रखूंगा तो लड्डू के लेफ्ट में वी रखने के लिए जगह ही नहीं है। यहाँ पे दोनों एंड अटैच नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। ये वाला एंड सबसे लेफ्ट एंड है एंड ये वाला एंड सबसे राइट एंड है, ठीक है। तो यहाँ पे वी सबसे लेफ्ट एंड पे आ गया, इसका मतलब यहाँ पे आएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट लड्डू। तो गाइज यहाँ पे हो गया लड्डू एंड लड्डू से लेफ्ट में एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे हो गया वी, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है कि हलवा से एक बंदा छोड़ने के बाद राइट में कौन है, काजू कतली। तो यहाँ पे अगर मैं हलवा रखूंगा, क्योंकि यहाँ पे वैकेंट प्लेस है, तो यहाँ पे हलवा से एक परसेंट छोड़ने के बाद राइट में काजू कतली रखने के लिए जगह है क्या, नहीं है।
यहाँ पे तो लड्डू आ चुका है। अब गाइस और कौन सी प्लेस वैकेंट दिख रहे हैं? यहाँ पे हो गया हलवा, तो हलवा से एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे काजू कतली रखने के लिए तो एक ही प्लेस बची है, ठीक है। तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पे आएगा हलवा एंड हलवा के राइट में एक परसेंट छोड़ने के बाद यहाँ पे आएगा काजू कतली। तो ये हलवा एंड काजू कतली वाली भी कंडीशन हो गई हमारी, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि हलवा वाई एंड एक्स नहीं हो सकता, और यहाँ पे हलवा कहाँ पे, हलवा तो जेड है, इसका मतलब हलवा वाई भी नहीं है एंड एक्स भी नहीं है, ठीक है। और गाइस यहाँ पे क्या बोला है कि जलेबी एंड हलवा भी नहीं हो सकता, यहाँ पे भी में जलेबी भी नहीं आ सकता तो जलेबी हमने सेट कर दिया, हलवा भी नहीं आ सकता, हलवा भी हमने सेट कर दिया जेड के लिए एंड जलेबी एक्स के लिए, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या बोला है गाइस, यहाँ पे बोला है कि वाई जलेबी नहीं हो सकता एंड लड्डू नहीं हो सकता, बट यहाँ पे जलेबी तो एक्स है तो वाई कैसे हो सकता है, ठीक है। तो इसका ही मतलब यहाँ पे लड्डू वाई नहीं हो सकता, तो यहाँ पे लड्डू तो हमने सेट कर दिया, यहाँ पे वाई के लिए क्रॉस का साइन बना देता हूँ, तो यहाँ पे अगर वाई नहीं आ सकता तो वाई रखने के लिए एक ही प्लेस बची है, Y hundred and one percent ये काजू कतली में आएगा, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। यहाँ पे काजू कतली में अगर वाई आता है तो यहाँ पे क्या बोला है कि काजू कतली एक्स नहीं हो सकता, वैसे भी यहाँ पे जलेबी एक्स है, तो ये भी कंडीशन हो गई हमारी। अब हमारा एक ही पर्सन रखना बाकी है, तो गाइज यहाँ पे यू हो गया क्या, यहाँ पे यू नहीं हुआ तो हंड्रेड एंड वन परसेंट यू आएगा लड्डू में एंड यहाँ पे वी में एक ही स्वीट बाकी है, तो यहाँ पे जामुन हो गया क्या गाइज, यहाँ पे जामुन भी नहीं हुआ तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ये जामुन आएगा यहाँ पे। तो ये पूरी पजल हमारी सॉल्व हो गई है गाइज। आई होप कि आपको यहाँ पे क्वालिटी की लर्निंग मिली होगी। यहाँ पे हमने एक एक पॉसिबिलिटी चेक की, यहाँ पे एक्स आ रहा था, यहाँ पे हमने सबसे पहले एक्स रखा मिनिमम पॉसिबिलिटी के हिसाब से, यहाँ पे गलत आ गया तो हंड्रेड एंड वन परसेंट एक्स यहाँ पे आएगा। तो ऐसे आपको यहाँ पे पॉसिबिलिटी एलिमिनेट करना भी सीखना पड़ेगा गाइज। आज linear Seating arrangement का डे वन है, तो आज हम थ्री पजल करेंगे। तो आज हमने सेट नंबर फोर्टी सेवन किया, हमने सेट नंबर फोर्टी एट किया एंड हमने सेट नंबर फोर्टी नाइन किया। तो अगर आप इस चैनल पे नए तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को दबाना ना भूले ताकि आने वाले क्वालिटी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको इंस्टेंट मिले। अगर अब तक आपने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी ज्वाइन कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियोस की लिंक मैं वहाँ पे अपलोड करता हूँ। मैं वहाँ पे डेली वोकेबलरी के टेन वर्ड्स डालता हूँ, वहाँ पे सिनोनिम होते हैं, एंटोनिम होते हैं एंड वो वर्ड अगर हम सेंटेंस में यूज करेंगे तो कैसे होगा ये भी होता है। एंड ये वर्ड्स द हिंदू के होते हैं गाइस, एंड द हिंदू की वोकेबलरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको भी पता है। और जल्द से जल्द हम वहाँ पे Current Affairs के भी एमसीक्यू करने वाले हैं गाइस, ताकि आपकी पूरी तैयारी हो। तो एक ही चैनल है, वहाँ पे बहुत सारे फायदे हैं, तो प्लीज़ वो चैनल ज्वाइन कर दीजिए और प्लीज़ इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले वीडियो बनाने का। आप शेयर एंड सब्सक्राइब करोगे तो ही मुझे मोटिवेशन मिलेगा। सब्सक्रिप्शन तो आपके लिए फ्री है, बट हमारे लिए ये वीडियो बनाने का काफ़ी बड़ा मोटिवेशन है गाइज। तो मिलते हैं अगले सेशन में। जय Siya Ram, stay tune with us, till then take care and love you guys.